हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज अपन रिव्यू करने वाले हैं sergeant मूवी का। तो दोस्तों अगर आप रणदीप हुड्डा के फ़ैन हो और अगर आप ये मूवी देखना चाहते हो तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अपन इस मूवी का पॉइंट वाइज रिव्यू करते हैं कि मूवी की स्टोरी कैसी थी, परफॉर्मेंस कैसा था, क्लाइमैक्स कैसा था और ये मूवी देखने लायक है कि नहीं। अगर आप ये मूवी देखना चाहते हो और आप सोच रहे हो कि आपको अपना एक डेढ़ घंटा बिगाड़ना चाहिए कि नहीं, तो अगर मैं आपको सीधा सीधा बोलूँ तो बिल्कुल नहीं। क्योंकि यार मतलब ये जो मूवी की स्टोरी दिखाई गई है, अगर स्टोरी ही अच्छी नहीं होगी तो परफॉर्मेंस का अपन क्या ही करेंगे। तो मतलब स्टोरी इतनी स्लो दिखाई गई है और इतनी वीक दिखाई गई है कि आपको ज़रा भी इंटरेस्ट या मज़ा नहीं आता है यार। मतलब मैं जब मूवी देख रहा था तो मतलब ऐसा हर एक सीन पे यही सोच रहा था कि इसके बाद अब कुछ ट्विस्ट एंड टर्न आएगा, कुछ अच्छा आएगा जिससे मैं ये मूवी कंप्लीट कर पाऊँ। लेकिन ऐसे करते करते एक घंटा हो गया, फिर मुझे समझ आ गया कि इस मूवी में अब कुछ भी नहीं होने वाला, बिल्कुल बिल्कुल स्लो चलने वाली है और पूरी मूवी ऐसी है। लेकिन फिर भी मैंने पूरी मूवी देखी और पूरी मूवी देखने के बाद मेरा यही आ रहा है कि ये पूरी मूवी मैंने ज़बरदस्ती देखी, मैं इतना बोर हो गया था, सिर्फ मैंने रिव्यू करने के लिए पूरी मूवी देखी यार। या फिर अपन बात करें क्लाइमैक्स की नहीं ऐसे कुछ, तो क्लाइमैक्स तो कुछ था ही नहीं यार, बच्चे को भी आइडिया आ जाता है क्या होने वाला है। और मतलब एक टाइम के बाद आपको फ़र्क भी नहीं पड़ता कि इसका क्लाइमैक्स क्या होने वाला है, क्योंकि आप इतना बोर हो जाते हो। तो मुझे तो कुछ खास नहीं लगी। मैं पूरी मूवी की बात करके पूरी मूवी देखने लायक है कि नहीं, मैं तो कहूँगा बिल्कुल देखने लायक नहीं, क्योंकि इसकी स्टोरी वीक है, इसका स्क्रीन टाइम भी वीक है, क्लाइमैक्स कंक्लूजन कुछ भी अच्छा नहीं है। परफॉर्मेंस में अपन देखो, अगर मैं रणदीप हुड्डा की बात करूं एज ए sergeant परफॉर्मेंस, तो परफॉर्मेंस अच्छी थी, लेकिन क्या करे परफॉर्मेंस का जब स्टोरी ही इतनी वीक हो। तो पूरी मूवी मुझे तो बिल्कुल देखने लायक नहीं लगी, कुछ भी खास नहीं लगा। मान लो आप रणदीप हुड्डा के फ़ैन हो तो भी मुझे नहीं लगता कि आपको इस मूवी में मज़ा आएगा, क्योंकि स्टोरी इतनी वीकली प्रेजेंट करी गई है, ऐसा बहुत ऐसा लगता है टाइम वेस्ट हो गया यार। ये मूवी देखने के बाद ऐसा लगा मेरा तो डेढ़ घंटा वेस्ट हो गया यार। तो दोस्तों ये था अपना पर्सनल ओपिनियन और रिव्यू। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। और दोस्तों ये रिव्यू और ओपिनियन हमारे पर्सनल होते हैं तो कोई भी इसे दिल पे नहीं लेगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में।